2024 को लेकर आप समझ से हैं क्या आप अल्रेडी एक एजेंडा लेकर चल रहे हैं कि 2024 के इलेक्शन के लिए क्या मुद्दा होगा BJP के लिए क्या मैसिजिंग होगा देश का विकास सुरक्षित देश देश से अर्थ तंत्र को विश्व में सबसे तेज गती से बढ़ने वाला अर्थ तंत्र बनाना भारत का घवरव समगर विश्व के अंदर पहुंचाने का प्रयास और सफलता पूर्वकिस की स्विक्रिती आई है और देश के साथ करोड गर देश लोगों के जीवन स्तर को उठाने का आठ साल के अलपकाल के अंदर जो प्रयास किया और हम उठाने में सफल भी हुए है और धेर सारी सिध्या रेल्वे में आमुर्चूर परिवर्तन हो रहा है अंत्रिक्स के क्षेत्र में नई नीती बनकर आज हम अंत्रिक्स के क्ष खेत्र में भी बहुत सारी पॉलिसी हमने तई की है इंडस्ट्रियल डेवलप्मेंट के लिए बेकिन इंडिया को सफल बनाने के लिए भारत समगर विश्म उत्पादन का हब बने इसके लिए धेर सारी नितिया बनाकर हिंग में सफलता पुर्वक प्रयास किया है भारत की डि उग्रवाद लगभग लगभग समाप्ति के आरे पर है जम्मु कस्मीर के अंदर आतंकवाद पर पून तया हमारी एजंचियों का कंट्रोल है वर्चस्व है नौर्थिष्ट के अंदर पूरा एक प्रकार से जो उग्रवादी ग्रूप थे इसके अंदर बहुत सारा समाध जान करकर हमने दीरे दीरे करकांट हजार से ज्यादा उग्रवादी ग्रूपों के लोगों को मेंस्ट्रिम में लाने में सफलता हुए नौर्थ इस पहली बार विकास का अंबव कर रहा है मैं तो अभी तृपूरा में गूम रहा हूं आज भी एक मैं बहुत गरिब घर के द्यार के लिए घागता उसने तोीलेट भी बताया घर में बिजली भी बताई और नल से आता हुआ पानी भी बताया और आईशेमान भारत का काड भी बताया लाभारृती स्कीम भी गरिब की घर में पहूंचा है और भाहर ही दान का बड़ा प्लास्टिक का बोरा बड़ा था मैंने को माई क्या करोगी दान को दीरे-दीरे यूज करोगी कि ना अब तो फ्री चावल मिलता है इसको हम बेच लेंगे सरकार धान खरीदती भी है बादपा की सरकार इसको हम बेच देंगे और हमारा खाने का अन्ना तो चावल तो मोदी जी बेज रहे हैं उससे तेल और सब्सक्राइब करेंगे इसके गर में लगबग लगबग मैंने ऐसा पूछा नहीं प्लास्टर वाले घर की चमक थी अभी कलर भी नहीं लगा था घर में प्लास्टर हो चुका है इसको गवरो था तो यह परिवर्तन जो है मैं मानता हूं कि 2024 में कहीं कोई परदा नहीं है द